ये उट्सुप गे इसके से आफ सो भी लोग, welcome back to another gameplay video तो कहीं सारा जो में लोग दुबार से के लिए जा रहे हैं, GTA 5 सा भी लोग को याद होगा लाकर हमें अपने secret base में रखने हैं, तो Lester और Franklin वही चीज़ चेक करने के लिए उस वाले secret base में गए थे, लेकिन याद terrorist को भी ये बात पता नहीं कहां से पता चल गई कि बिग माफिय और बिग माफिय का बेटा अब इस दुनिया में नहीं रहे तो वो लोग उस वाले secret base पर कबजा करने पोच गए, वो Lester और Franklin वहाँ पर उस जगा को एक्सप्लोर करने गए थे जो कि यार बे मतलब terrorist की चपेट में आगए और यहाँ पर भाई terrorist ने उन लोग को भी एक टैप से किड्नाप कर लिया है और उनके बारे में ना सारी की सारी information बता कर रहे है और अगर उनने पता चल गया ना कि आखिरकार Lester क्या चीज़ा है तो सीधी सी बात है वो Lester को अभी के अभी मार देंगे तो और हम इना कुछ भी करके वहाँ से Lester और Franklin को बचा कर लाना है सबसे पहले ना यहाँ पर मैं कपड़े बदल लेता हूँ कि काफी दिनों से ना भी यही वाले कोट पेंट पहन रखे हैं तो अभी ना जल्दी से कपड़े बदलता हूँ और सीधा जाता हूँ ट्रैवर को सारी के सारी बात बताता हूँ और फिर जल्दी से चलता है आप लेस्टर और Franklin को बचाने के लिए तो अभी ना बिल्कुल भी फालतु की बात हैं नहीं करने है क्योकि ओल्डेटी बहुत ज़ CoAL के लें बहुए बतातर हूँ फिर पुलिस की help लेनी चीए है मेरे साफ से इस चीज में युँद है तो मेरे जाना थो अकेले जाना है तो पुलिस का तो नाम ही मतलो तो गाईसर अभीना जल्दी से बिना किसी दिरी के मैं निकल लेता हूँ, सिधर ट्रैवर के पास, वहीं पर जाकर जब हम तोनों मिलकर कुछ प्लैन होने हैंगे, तब ही कुछ आगे हो पाएगा, अधर्वाइसर अभी तो फिर बहुत जादा प्रॉब्लम है, तो चेलो जैसे कि आप लोग यहां पर देख पारे हो, अभी ना फिलाल में अपनी लैंबोगनी सेन को बगाते बगाते पोचने वालों, एकलिप्स तावर हो जब तक मुझे खाली रोट नहीं मिलता ना, तब तक मुझे अपनी लैंबोगनी सेन को चलाने का भाई मजा ही नहीं आता तो अब भी बस आप लोग इसकी स्पीड देखते हैं, वैसे सामनी की तरफ में थोड़ा सा स्पीड बेकर टाइप है, तो अभी यहां पर अपनी गाड़ी बहुत बुरी तरह चलती, और काफी जादा थीजी स्पीड पकड़ लेती है, तो भी नहीं जल्दी से काम करता हू करना है, मैं उसको सारी की सारी बात बतायाता हूं, कि फ्रैंकली नो लेस्टर को जया टैरिस ने किड्नाप कर लिया है, और उसके बाद देखेंगे कि आखिरकार भाई, ट्रैवर का क्या रियक्शन होता है, भाई यार मुझे तो नहीं बता भी हमें क्या करना चीए है, में इन चीज़ा हमें वहाँ पर एंटर कैसे होना है, लेकिन अर देखो, अगर एंटर हो भी जाना उस पाइप से, तो हमें अंदाजा भी नहीं है कि वहाँ पर कितने टैरी रिस हो सकते है, क्योंकि लास्ट ने देखे थे, तो वह काफी सारे लोग थे, तो भी चलते सीधा ट् पर तो अभी ना जल्दी से बिना कि सिधीरी के मैं इसके अपार्टमेंट के अंदर चलता हूँ और यहाँ पर देखते हैं आखिर का ट्रैवर क्या कर रहा है, और गाइस अभी ना मुझे लगता है कि ट्रैवर अपने घर पर होगा, क्योंकि यार उसने ने बोला था मुझ पर देता हूँ फ्रैंक्लिन और लेस्टर के बारे में, तो इक गाइस अभी ना फिलाल यहाँ पर मैंने ट्रैवर को सारी की सारी बात बता दिया और गाइस अर पहली बार ट्रैवर ने बहुत ज़्यादा प्लान बताया है, जैसे कि लेस्टर बताता है, तो ट्रैवर ना यह कहा रहा है कि यार देखो हम टैरिस्ट को तो तब मारेंगे जब हमें पता होगा कि आखिरकार वहाँ पर कितने टैरिस्ट हैं, कई ऐसा ना हो कि हम दोनों मिलकर वहाँ पर उने मार रहें के लिए चले जाए और इतनी देर में या तो वहमें भी मार दें, या फिर कहीं तो ऐसा ना करते कि लेस्ट और फ्रैंकलिन को मार दें, तो वहाँ पर जाने से बहले हमें पूरा पूरा पता होना चाहिए कि आखिरकार वहाँ पर कितने टैरिस्ट हैं, तब हम लोग वहाँ पर अटैक करेंगे, तो अभी ना उसके लिए भी एक बहुत तकड़ा प्लैन ह तो की गाईसर अभी ना फिलाल यहाँ पर मैं लिफने बैट कर आचका हूँ सीधा नीची, और गाईसर अभी ना ट्रैवर यह कह रहा है कि अगर हमें यह पता करना है कि आखिरकार वहाँ पर कितने टैरिस्ट हैं, तो उस चीज़ को लेकर हमार पस दो अप्शन है, पहला लगा होता है, ता कि हमें A to Z पता चल जाए कि आखिरकार वहाँ पर कितने बंदिया हैं, ओर ट्रैवर और फ्रैंकलिन जिनता हैं या फिर नहीं है, तो यह लेकिन इस चीज़ में भी एक प्रोब्लम है, अगर हम लोग ना वहाँ पर ड्रोन भेजते हैं, तो ड्रोन के जो साफ साफ वो उड़ता हुआ दिख जाएगा, और उन्हें मालूम पढ़ जाएगा कि यार यह ड्रोन कहां से है, किसका है, और वो तोड़ देंगे उसको, तो वो जो चीज़ है मेरे साफ से बेकार लग रही है, अभी ना यह आइडिया है, लेकिन मस्ता है कि हमें वहाँ प कोने कोने में चलेगी ना तो फाई उनको नजर भी नहीं आएगी, तो गाइस अभी ना सबसे वहले काम करते हैं, रिमोट कंट्रोल कार की ना शॉप पर चलता हूँ, और देखकर आते हैं, सबसे बेस्ट वाली रिमोट कंट्रोल कार खरीद के लाएंगे, और उस कार को ना कोई भी सेक्यूरिटी कार नहीं है, तो यार देखको सीधी सी बात है, तो यार हमेना फाई वालों को मंतली वन मिलियन डॉलर पे करने पड़ते हैं, तो आपको तो पाते हो कि मेरे बैंक में दो डॉलर थे, तो इसलिए उनकी जो बोडी कारते हैं, वह वापिस सले हैं, क्य पढ़ रहा हूं, मुझे आज पहली बार पता चला है कि यह एक कॉमिक स्टोर है, यहां पर सिर्फर चिफ कॉमिक्स मिलते हैं, अपने साथ बहुत तकड़ा स्क्याम हो गया, खेर चोड़ों कोई दिकत की बात हैं, अभी जल्दी से आपर काफी सारी टॉय शॉप हैं, किसी और टॉय शॉप पर चलते हैं, और वहां से चलकर टॉय खरीद करला दे हैं, टॉय नहीं remote control कार करीने हैं, कहने कोई टॉय हैं, लेकिन उस remote control कार से आपने बहुत ज़्यादा तकड़ा काम करने हैं, तो बहुत जल्दी से यह आपर चलता हूं टॉय शॉप ढुटने, अब चाहिसे इदर कही न कही मुझे टॉइ की शॉप भी मिल जाए तो थोड़ा सा और आके चल कर देखता हूं यहाँ पर काफी सारी 24-7 और जितनी भी शॉप से न सबका चाहिनीज में नाम है लेकिन इंगलिश में भी लिखा हूँ है चोटा सा इंटरनेट कैफे और भी बहुत स मजबूत होगी और बागी तो आप लोग यहाँ पर देख पारे हो काफी जादा बड़ी शॉप है तो की गाइस जैसे के आप लोग यहाँ पर देख पारे हो अभी ना फिलाल मैं टॉइश शॉप के अंदर आ चेक हूँ और इधर तो काफी सारे टॉइस पड़े होए और वो अली गेम्स भी है जो कि हम लोग बच्मन में खेला करते थे फिलाल यहाँ पर ना पीछे की तुरफ में काफी जादा बड़े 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 बॉक्स हैं और कुछ कंट्रोलर्स भी पड़े होए हैं यानि कि इसके पास रिमोट कंट्रोल कार जरूर होगी तो अभी न तो बहुत जड़ा चोटा है लेकिना सीधी सी बाता यह उड़कर जाने वाला है तो टैरिरिस्ट अंधेत हो है नि उनको साफ साफ यह नजर आ जाएगा तो अभी न बिना किसी देरी के शॉप से बाहर निकलते हैं तो कि गाइसर अभी ना फिलाल यहाँ पर मैं टॉय शॉ कि यह जो कारा यह एक रिमोट कंट्रोल कारा और यह हमारी निगरारी रखने के लिए आई है तो मैं साथ के साथ ही न उस टैरिरिस्ट को मार दूँगा और वो जो गन है वो अपनी पूरी को पूरी साइलेंट होनी ची है ताकि अगर मैं किसी को मारू या फिर मैं फायर वैसे तो हर काफी सारी एम्मिनेशन की शोप है लेकिन जहां पर मैं अकसर जाता हूं अभी फटरवर्ट से उसकी शोप पर चलते हैं उसकी शोप यहां पर यह वाली है जल्दी से जलते हैं बीना किसी देरी के और आपको तो पता हिए अपने पास अभी लेंबोगनी से आन सिधा एम्मिनेशन की शोप पर बस ना मुझे अपनी गाड़ी को यहां से हलकार सा राइट लेना है और यह देखो यह आगी एम्मिनेशन की शोप तो अभी ना जल्दी से यहां पर अंदर चलते हैं और इससे बात करते हैं कि आखिर कार सबसे ज़्यादा सबसे ज़्याद यहां पर इस बंदे से बात होगी है तो गाइस यह कह रहा कि अगर तुम्हें एक साइलेंट वैपन चीह है ना तो वो सिर्फर से वे की स्टन गन है अगर किसी भी बंदे को मारोगे वो सीधा भ्योश जाएगा और आसपास वाले को ना पता भी नहीं चले है कि इसकी गोली लगी है या फिसकी कोई अंदस ही प्रोब्लम हुए क्योंकि इस गन को मालने से ना बंदे का दिमाग चक्रा जाता है उसके खुण वो नहीं निकलता तो यहां पर नहीं कह रहा है इस गन करना लेकिन डैमेश थोड़ा सा कम है बढ़ यहां बंदा भ्योश कर सकती है और हर चार सेकंड बाद दुबार से रिलोड हो जाती है तो मैंने चलो कोई नहीं अब इना फिलाल यहां पर से मैंने कि स्टन गन बाय कर लिए अब इना जल्दी से ना हमें एक कैमरे की जरूत नहीं क्योंकि माइकल के पास ना ओलड़ी एक बहुत जदा तगड़ा कैमरा पड़ बड़ी वाली कार्स की मोडिविकेशन करता है तो गाइसर अभी ना फिलाल मैं एक ऐसे बंदे को जानता हूं जो कि अरीना वर के लिए वीकल मोडिफाय करता है उनके अंदर गन्स वगरा अटैच कर देता है और जो बंदा यार गन एक चोटा सा कैमरा भी अटैच करी तो गाइसर देखो अभी ना फिलाल मुझे ये नहीं मालूम कि वो बंदा मुझे कहां पर मिलने वाला है बट हैर लास्टाइम ना मैंने उसे बिग माफिक भाई की अरीना वरक्शॉप में देखा था तो अरीना वरक्शॉप जो ना यहां से काफी जदा पास है तो बीना किसी दिरी कि मैं ना वहां पर चलता हूं उठ देखकर आते कि आकर वहां पर है या फिर नहीं है अगर वो वहां पर नहीं हो आना तो कि अपनी नहीं माफिय कर देगा बट भैन को रिमोट कंट्रोल कार का नहीं आता वह बड़ी बड़ी कारों को बहुत अट nood começar का अभीना फिलाल मैं अपनी Lamborghini से आन लेकर Big Mafia की Arena Workshop के अंदर आ चुका हूँ, सोरी Big Mafia के भाई की, Big Mafia तो बिचारा कपका मारा जा चुका है, तो अभीना जल्दी से आपर मैं अपनी गाड़ी को इदर खड़े करता हूँ, और अभीना फटावट से चलता है यहाँ पर सीधा स अभीना यहाँ पर मैं और अंदर चलता हूँ, इस वाले रूम के अंदर मैंने एक बंदे को देखा था, जो कि बहुत ज़्या तकड़े तरीके से कार मोडिफाय करता है, तो देखो भाई, यही है वो बंदा, यहाँ पर आज भी वो एक रेसिंग कार मोडिफाय कर रहा है, यह फोर्मूला वन कार है, भाई कितनी ज़्यादा सही है, तो अभी ना जल्दी से आपर मैं इसको रिमोट करने लोग कार असेंबल करने के लिए बोल देता हूँ, तो ओकी गाईस आर जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पार हो, यह जो कारा है आई तो एक छोटे से बॉ लेते हैं, तो ओकी गाईस आर अभी ना फिलाल यहाँ पर उस बंदे ने जो गाड़ी है वो पूरी की पूरी मोडिफाय कर दिया, और गाईस आर अभी ना वो मुझे गाड़ी देखने के लिए बुला रहा है, और जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पार है, यह जो कारा बढ़िया हो गी है, और साथ में ना इसने आगे की तरफ में स्तंगन भी लगा दिया है, और उसके उपर ना इसने कैमरा भी लगा दिया, जो कि बहुत जादा मस लग रहा है, और यहाँ पर ना मैंने इस बंदे को एक स्टिकी बॉम लगाने के लिए बोला था, और इसने दो स्टिकी बॉम लगा दिया इस गाड़ी में, और यहाँ पर जो इसकी बैक है ना उसके अंदर इसने बाकी स्टिकी बॉम का बारूद भर दिया, ताकि अगर यह गाड़ी ब्लास्ट हो, तो बहुत जादा तकड़ा धमाका हो जाए, तो अभी ना इसको मुझे नहीं माल और फट फट से निकल लेते अभी लेसर और फ्रैंकलीन को बचाने के लिए, तो चलो गाइसर अभी ना फट वर्ट से, यहाँ पर मैं अपनी गाड़ी को बाहर निकाल लेता हूं वर्क्शॉप से, और गाइसर अभी ना मुझे इस रिमोट कंट्रोल कार को टेस्ट भी करन किसी ऐसी जगाँ पर, जहां पर मैं अपनी रिमोट कंट्रोल कार से थोड़ी बहुत ओफ रोडिंग भी करवा पाहूं, और इसका पूरा टेस्ट करने वाल है कि यह सीडियां चड़ पाती है, या फिर अगर किसी पर गोली चला है तो उसको मार पाती है, फिर नहीं मार पा पाड़ी है, और जो बेलास गैंग वालों का एरिया था, मैं भूल कैसे सकता हूं या और उनको, यहां से आगे से राइट जाना हलका सा, तो चलो गाई सार कोई दिक्कत की बात नहीं, अभी ना जल्दी से यहां पर मैं अपनी लांबोगनी का भगाता होनी का लेता हूं, स किसी को भी पता नहीं चलने वाला कि आखिरकार यह काम कर कोन रहा है, तो जो गाड़ी है ना वो मेरे बैग में पड़ी हूँ है, जल्दी से ना उस गाड़ी को मैं बाहर निकालता हूं, और फिर मचाते है तपाई, तो की गाईस यार, जैसे कि आप लोग यहां पर देख सकता हूं, तो यहां पर देखो, इस कार के अंदर ना दोनों साइड बम लगे हैं, और इसके अंदर ना टाइमिंग भी चलिए, तो टाइमिंग से कोई मतलब नहीं है, जब तक मैं वहां से बॉम को एक्टिवेट नहीं करता, और जैसी मैं एक्टिवेट कर दूँगा, फटाफट से भाग जोंगो, यहां पर मैंने मार दिया, और किसी को बिल्कुल भी शक नहीं हुआ कि आकिरकर इस लड़की को हुआ क्या है, मतलब कि अगर मैं नॉर्मली गोली चलाता ना, तो सब को पता से लाता, और यहां पर शाय से लड़की ने रिमोट कंट्रोल कार को इरी ऐसे कि दैसी, भाई यह रिमोट कंट्रोल कार को देखके डर रही है, और यहां पर देखो किस टन गंसे से कितनी बुरी तरह करेंट लगा है, और यहां पर मेरे साब से अभी उठीने ने वाली, भाई बहुत ज्यादा की चीज़ता है, यह काम करता हूँ ना, किसी ऐस कार को तोड़ देंगे, और सामने से ने एक डॉग आ रहा है, डॉग के तो मैं बिल्कुल नहीं मारने वाला भाई, डॉग को कंफरम पता चल जाएगा, एक काम करता हूँ डॉग का यह मालिक है, इसको मारता हूँ यह देखो, यहां पर मैंने डॉग के मालिक को मार दिया, और यह जो डॉग था नहीं, इसका भाई, सब कैसा डॉग है, डॉग को बिल्कुल होशी नहीं है कि उसका माली के यहां पर मर चुका है, अब रॉट विलर क्या कर रहा है, बचानी कैसा रॉट विलर है, अपना फुल मस्ती में जाता जा रहा है, क्यार चड़ो यहां पर, भाई, यह देखो, इस बंदे को मालूम पड़ चुका है, कि यह जो हरकाता है, मैंने करिया, मतलब कि मेरे को काफे समाल के चलानी पड़ेगी, और इतरा गोली मारने के तेरी ऐसी की तरसी निकल यहां से, तो गाईस यार सची में, यह तो यह तो यहार बहुत ज्यादा कमा पूरा का पूरा भाईसा, पैट्रोल पंप ब्लास्ट हो सकता है, भाई, बहुत ज्यादा खतरना के तो, भाईसा, मुझे पता नहीं था कि इतना ज्यादा तकड़ा ब्लास्ट भी हो सकता है, इस वाले पे मारता हूं, इस पर कुछी नियोंगा, वहाँ गैस कहन पड़ा थ है, उनको भाई सब वहीं पर किड्नाप करके रखा हुआ है, टैरिस ने, और जो बिग माफिय का सीक्रेट बेस है, वह भी वहीं पर है, तो अभी ना अपनी गाड़ी को मैं बहुत ज़्यादा तेज भगाने वाला हूं, तीन सो किलो मिटर पर आर की स्पीड से चलाता हूं से मैं ले जाओंगा, बस आप लोग यहां पर देखते जाओ, थोड़ा सा ट्राफिक एकदम खतम हो जाए, और मैं एक बार इना हाईवे वाले रोड पर आजाओं, फिर आप मेरी गाड़ी की स्पीड देखना, वैसे यह जो रोड है यह पर भी जो स्पीड हैना, मैं एक त सीधा मांट शिलाड के लिए, और सामने वाला जो आपको मांटेन दिख लेना है, यही है मांट शिलाड, तो भी जल्दी से मुझे अपनी गाड़ी को बहुत तेज हाके बखाना है, और अब जाकर मेरी जो गाड़ी ठुकी है, बहुत बुरी तोरा ठुकी है, फिलाल मेरी तो कुछ भी नुकसान नहीं पुछा, लेकिन सामने वाली की गाड़ी के चीत डोड़ गए, अब खेर यार मेरी गाड़ी को बैनी ने मोटिफाय कर रहा है, तो यह पूरी पूरी बुलेट पूफ है, इसको इतना जाता इतनी जल्दी नुकसान नहीं पोचने वाला, लेकि जैसे कि आप लोग यहां पर देख पारे हो, अभी ना फिलाल मैं पनी लेंबोगनी से आन भगाते हैं, मांट शिलाट के थोड़ा बहुत ऊपर आचका हूँ, और यहां से और जादा उपर मैं अपनी कार को लेकर नहीं जाने वाला, क्योंकि यहां के जो रोड है ना वो ब बाइक खड़ी है, तो जल्दी से ऍनने काम करता हूँ, यहां पर अपनी गाड़ी को मैं साइड में लगा यहां में बाद में आकर अपनी गाड़ी ले जाए लेंगेगे और इस वाले टीना पो ह्पर अप्स जलते वह लोग चलते कर हम लोग चलता हैं मांट शिलाट के और यह जो रिमोट पिंट्रोल कारण है इसका वेट भी बहुत जादा भारी हो गया है क्योंकि इसके अंदर हमने एक स्टंगन लगाई है दो स्टिकी बॉम लगाया है और एक कैमरा लगाया है साथ में जो इसकी बैक वाले डिक्की थी ना उसके अंदर पूरा कफूरा गन प पारे हो ना तो यह वही माउंटेन है जिस माउंटेन के ओपर टैरिस ने कबजा कर रहा है और इसी माउंटेन से वाली पाइप जाती है सीक्रिट बेस के लिए तो अभी ना जल्दी से अपनी बाइक को मैं आगे लेकर चलता हूँ और गाईजर मेरे साबसे ना अपनी जहान अमारे उपर नहीं जाएगा तो बीना जल्दी से आपर मैं अपनी गाड़ी को नीचे रखता हूँ और इसको लेकर चलते हैं पूरा को पूरा एरिया चेक करने के लिए तो की गाईजर जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हो और इस रिमोट कंट्रोल कार को मैंने जमीन पर रख दिया और गाईजर और भीना मैं इस कार को यहीं पर बैटे बैटे पूरा कंट्रोल करने वाला हूँ और मुझे नहीं हर जगा का व्यू मिलता रहेगा तो भीना जल्दी से इस गाड़ी को मैं थोड़ा सा आगे लेकर चलता हूँ और गाईजर यह कार इतनी नहीं जाने वाली थोड़ी बो जाएगी तो उसको कौन सा पता चलेगा की कार है उसको भी लगया कोई जानवर वानवर है फिर कोई चूहा हुआ है और बाक्यार यह जो कार है न भाई मुझे इससे इतनी एक्सपेक्टेशन नहीं थी भाई यह इतने बड़े माउंटेन को इतनी जादा अराम से और वह भी काफी जादा साई स्पीड में चड़ पा रही है तो भी नहीं जल्दी से आपर इसको एकदम धीरे-धीरे मैं आगे लेकर चलता हूँ फिलाल मिरको भी ना दूर दूर तक कोई भी टेरिस नजर नहीं आरा थोड़ा सान ओर आके लेकर चलत और यार यह जो गाड़ी है बहुत जादा ओपी है अभी ना फिलाल मैंने इसको लाके घास में रख दिया है और इसके कैमरे के थुरूना मैं हर टेरिस को देख सकता हूँ यहाँ पर तो की गाईस जैसे कैमरे मैं ने अपनी गाड़ी के उपर इंस्टोल कर रहा है यह बैक पीचे के तरफ में कुछ ऐसे तूटी-फुटी गाड़िया इन्होंने उस पाइप के चारो तरफ रख दिया है ताकि आगे प्चे से अंटर ना हो पधै जिसको भी अंत्र होना अब मुझे ना कोई भी देख नहीं पाएगा और यहां से ना मैं सारे के सारे बंदों को ध्यान से एकदम देख सकता हूँ अब यहां पर अपनी गाड़ी यार यहां से अंदर एंटर हो सकती है और सामने की तरफ में टेरिस्ट खड़ा हूँ सुचो ऊपर इतने सारे टेरिस्ट है तो आखिरकार नीचे कितने टेरिस्ट होंगे वाई बहुत जादा खतरनाक सीन है और अपनी बाइक को मैंने कहां पर खड़ा करा था मुझे याद नहीं आ रहा हूँ वैसे कार बहुत मुझबूत है कुछ भी नहीं हुए इसको देख र है तो अभी ना जल्दी से बिना किसी देरिके मैं अपनी गाड़ी को वापिस से अपने पास लेकर चलता हूं तो मैंने अपनी बाइक को शाय से नहीं पर राइट में कहीं पर खड़ा करा था तो अभी ना मुझे याद निया रहा कैमरे से नजर आजगा वैसे ये लो तो अभी ना मुझे उस जगा पर एंटर होने का ना कोई और रास्ता ढूड़ना पड़ेगा अब यार मेरे दिमाग में एक बहुत ज़दा मस्ता आइडिया है क्योंकि यार दिखोकर वहां पर अंदर एंटर होने के तो क्या पता और भी पाइप वाले रास्ते वहां पर रहते हैंवालों पर उसकान में जाने रहते हैं क्योंकि यह पर लगता है क्योंकि यह फिलाल गाओं में तो मैं नहीं जाने वाला और यहाँ पर ना एक छोटी सी जगा है और यह कुई मेरे को control room लग रहा है बहुत ज़्यादा तकड़ा सा एक काम करता हूँ ना यह मेरे को पता नहीं जगा क्यों उससे थोड़ी attachment वाली लग रही है अभी ना फटावर्ट से अपनी बाइक को मैं थोड़ा सा ओर आगे लेकर चलता हूँ और यहाँ पर ना भी पर अपनी बाइक को रोड पर लेकर आचका हूँ तो अभी ना जल्दी से काम करता हूँ यहाँ पर अपनी बाइक को मैं यहीं पर खड़ा करता हूँ और पता नहीं कि यह भी तो जगा है न मेरे को उस जगा से थोड़ी बहुत connected लग रही है एक बार यह अंदर चल कर देखता हूँ यह वाला जो gate आना भाई बुरी तरह लॉक हो रहा है और यहाँ पर windows से देखता हूँ अंदर कोई रभाई सा पूरी window गंदी पड़े है कुछ भी नजर नहीं आ रहा रहा अंदर का और यह एक उर gate है यह वाला gate खोल के देखता हूँ यार यह वाला gate भी lock है और सामने की तरफ में काफी जादा बड़ी pipe है और यह जो pipe है ना यह confirm secret base के नीचे से आ रही है क्योंकि वो जो pipe है जहां से हम लोग enter होते थे वो सामने वाले mountain पर ही है और यह जो pipe है same to same उसी direction में जा रही है तो काईसर अभीना मैं 100% share तो नहीं हूँ लेकि 99% share रही हूँ कि यह जो pipe है ना वही पर जाते है क्योंकि माउंट शिलार के नीचे कोई रहता थोड़ी है सिर्फ जिफ secret base ही है तो एक काम करता हूँ ना यहाँ पर this pipe को मैं तोड़ कर देखता हूँ क्योंकि अभीना मुझे अंदर जाने के लिए इस pipe को काटना पड़ेगा तो गाईसर अभीना फिलाल यहाँ पर मैं इस pipe पे बहुत तितिच मारने वाला हूँ लेकिन गाईसर यह तो काफी ज़्यादा hard metal है मतलब कि चिंगारी निकल लिया है और pipe पर निशान तक नहीं तो गाईसर अभीना फिलाल ट्रैवर पता नहीं कहां से ड्रिल मशीन लेकर आ गया है शायद इसको नीचे मिल गई होगी और गाईसर अभीना फिलाल हम दोने ने यहाँ पर इस pipe को खोलना यानि कि टाप से बीच में से काटना है स्टार्ट कर दिया है और वैसे यह जो machine ट् आपना बहुत जादा मजबूत है तो की गाईसर जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पार रहे हैं साब फाइनली ट्रैवर ने आप पर दोनों पाईप के जितने भी पेस्टे ना सारे के सारे ड्रिल मेशीन के तोड़े डाले और यहाँ पर यह जो पाईप है अभी खुल पर निकलती है तो अभी जल्दी से मैं नीचे जलता हूँ क्योंकि नीचे ही मैंने अपनी रिमोट कंट्रोल कार खड़ी करी थी जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो तो अभी जल्दी से मैं इस कार को उठाता हूँ लेकर चलते सीधा पाइप में डालने के और इतनी दिर से तो अंदेहरा था बड़ यार फाइनली अब जाकर थोड़ी सी रोशनी आई है अपनी कार को ना मैं और आगे लेकर चलता हूँ और पाइप गाइस खतम हो गई यहाँ पर पुरी पुरी खतम हो चुका है और मैं शायस से सीक्रेट बेस के अंदर गाइस ए यह नहीं समझा रहा है काम करता हूँ अपनी गाड़ी को ना पीछे लेकर चलता हूँ क्योंकि यहाँ पर जो बिग माफिय का सीक्रेट बेस है वह बहुत जादा बड़ा है तो बीना मुझे पूरा एक्स्प्लोर करना पड़ेगा और काईस यह बिग माफिय का सीक्रेट ब जिसका ध्यान मेरे उपर था बट अभी वो मेरे को नहीं देख रहा और भाई सुने देख लिया का शिर्ट शिर्ट नहीं देखा नहीं देखा चलो भाई अभी ना फटवट से यहाँ पर मैं अपनी रिमोट कंट्रोल कार को इधर लागे खड़ा करता हूँ भाई किसे की बी नजर नहीं गई इतनी जादा साइलेंटली इतनी जादा स्पीड में इसको आगे लेकर रहा हो ना वाई किसी को भी मालूम नहीं पड़ा और एक बात का याद रखना जितना साउंड हमें इस कार का आ रहा है ना उतना टैरेश को नहीं है क्योंकि कार में माइक लगा अगर देख लेता ना तो वो डिरेक्टली मारने के लिए मिरको आ जाता और सामने की तरफ में मिरको भी कोई भी टैर्रियस नजर नहीं आ रहा तो अभी न जल्दी से आपर मैं थोड़ा सा ओर आगे चलता हूँ पीछे तो कोई नहीं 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 भाई यहाँ पर कोई भी तरफ में भी काफी सारे एक दो तीन टैर्रिस अंदर भी गुम रहे हैं और एक टैर्रिस्ट यहाँ पर पीछे करो पीछे करो भाई यह देख सकता है अभी नहीं मुझे समझ नहीं आ रहा है इसके साथ मुझे क्या करना चाहिए तो गैस आर यह जो टैर्रिस्ट है ना इधर ना सिर्फ एक टैर्रिस्ट नहीं भाई बहुत सारे टैर्रिस्ट है जिनका ध्यान भाई चारो तरफ है तो अभी ना इसको पागल कैसे बनाओ एक सिकिन लुक जो यहाँ पर निसके स्टंगन बजा कर देखता हूं किसका क्या रियक्शन होता है जब यह उल्टा गू अब इसको उल्टा घुमेंगा तो अपनी यहाँ पर गाड़ी को आगे लेकर जाऊंगा अभी ना फटावट यहाँ पर मैं साइट में खड़ी करता हूं इसने अभी तक नहीं देखा है अभी ना जल्दी से मुझे उस साइट पर जाना है जो बस इसको उल्टा गूमने द कि मुझे रस्ते यहां के अच्छे से याद है तो वो जो बंदेन उसका ध्यान अभी फिलाल इधर नहीं है इसके जाने काना मैं वेट कर लेता हूं भी फटा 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 एक से देखा तो नहीं पीछे वाले नहीं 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 जल्दी से मुझे अपनी गाड़ी को काफी जादा अलग एरिया में लाकर खड़ा कर दिया है और यहां पर जितने भी टैरिस्ट है इधर उदर ध्यान तो दे रहे हैं लेकिन अभी तक इनको मेरी वाली जो गाड़ी नजर नहीं आई है तो बीना इनसे नजर बचाकर मेरेको अपनी गाड़ी को आगे ले जाना क्योंकि यह न सीड़ी के पास से हटने नहीं वाला फिलाल मैंने उसको मार दिया बहुत ही बुरी तरह इसकी करेंट लगाया बाकी बंदों को लगया कि यह ब्योश हो गया है तो क्योंकि जल्दी से काम करता हूं यहां पर फटवर्ट से अपनी कार को मैं आगे लेकर चलता लेफ्ट में भी एक रास्ता है यह वाला रास्ता कहां पर जाता है एक सिडिया नहीं चड़ पाएगी या फिर चड़ पाएगी वो चीज मुझे चेक करने पड़ेगी तो गाईस आर जल्दी से मैं अपनी गाड़ी को और आगे ले जाना है और सामने की तरफ मिर बाइस द नमार रहे हैं और जैसे यह पीछे की तरफ में जाएगा ना तब मैं अपनी गाड़ी को आगे ले जाऊँगा जब तक एक काम करता है यहां पर अपनी गाड़ी को मैं थोड़ा सा राइट गुमा ले तो इस तरफ में और अभी तक तो फिलाल इसने मेरे को नहीं देखा औ भाई मेरे को नहीं समझा रहा कि मैं आगे कैसे जाऊँगा और जैसे में अपनी गाड़ी भाहर निकालेगो और इसको साफ साफ दिख जाएगी क्योंकि यह ना इतनी देर से यहीं पर घुमे जा रहा है क्यों ना मैं इसको स्टंगन वार दू वह ज्यादा सही आइडिया एक साथ खड़े उनको नहीं मार सकता वरना साफ होने रिमोट कंड्रोल कार पर शक हो जाएगा और वो लोग इस कार को फोड़ देंगे और सामने की तरफ में एक बंदा हो रहा है इसको भी मारना पड़ेगा वरना तो इससे साफ अपनी गाड़ी दिख जाएगी और अभी और अभी तो फिलाल मैं इसको नहीं नजर आ रहा हूँ अपनी गाड़ी को थोड़ा सा और आगे कर लेता हूँ और यहां पर तो इन दोनों की बहुत बुरी हालत कर दिया है और पूरे के पूरे एरिया में आपर आप खूनी खून देख पा रहे हो तो कि कैसार अभी ना म लेस्थर को सिर्फ एक ही बन्दा मार सकता है वो है यह वाला टेयरिस्त क्योंकि जो बाकी टेय इस वह दूसरे रूम में है तो मैं काम करता हूँ यहां पर ना इस टेयरिस्ट को मार देता हूँ और इधर जाकर ना अपनी कार ब्लास्ट कर दूंगा ताकि पूरे में आग अब बस यह है कि आग फ्रैंक्लीन और लेस्टर तक ना पोचे मेरे साब से आग वहां तक नी जाएगी आग इस वाले गेट रूर्स वाले गेट को ब्लोक कर दे वस इतना और ज्यादा आग नी चाहिए अब बॉम तगड़ा तो इतना भी तगड़ा नहीं है तो यह काम करता फ्रैंक्लीन और लेस्टर तो भ्योश हो चुकी है और रिमोट कंट्रोल कार से मैं इनको नहीं जगा सकता है एक बार इनको टेच करके देखता हूं क्या पता इसको थोड़ा बहुत भी होश हो तो क्या पता उठ जाए लेकिन गाईजर अभीना इसको बिल्कुल भी होश न रास्ते बंद हो जाएंगे तो 3,2,1 लेट्स गो तो चलू काईजर अभीना सारा काम एकदम बड़िया डन हो चुक है जल्दी सीने मैं यहां से निकल लेता हूं फटा पच्छे उस वाली पाइप से सीक्रेट बेस के अंदर एंटर होते हैं वरना यार वो लोग लेस्टर निती जलने वाली तो गाईसर अभीना मुझे कुछ भी करकर अपनी बाइक को यहां से उपर ले जाना है और उन टेरिस्ट को मार के उस वाली पाइप से अंदर एंटर होना है तब ही मैं लेस्टर और फ्रैंकलिन के पास पोच पाऊंगा तो अभीना जल्दी से काम करता और इन लोग को अभी भी साउंड नहीं है कैसे नकली टेरिस्ट निकल हो यहां से तो गाईसर अभीना फिलाल मैं किसी को भी नहीं चोड़ने वाला यहां पर जितने भी बंदे ना सबको मुझे जल्दी से मारना पड़ेगा और ट्रैवर भी बहुत ही बुरी तरह इनके ब बिना किसी देरी के यहां पर मैं स्वाली पाइप के अंदर एंटर हो जाता हूं ट्रैवर जल्दी से आजा अभी लेस्ट और फ्रैंक्लिन को बचाना है तो कि गाईस जैसे के आप लोग यहां पर देख पारे हो अभी ना फिलाल मैं उसी वाली सीक्रेट बेस के अंदर आ तो चलो गाईस अभी ना फिलाल यहां पर काफी ज़्यादा वेट करने के बाएट ट्रैवर भी यहां पर आ चको और गाईस जैसे के आप लोग यहां पर देख पारे हो ब्लास्ट होने के बाद यह जो जगा है ना पूरी की पूरी तबाह हो चुकी है अभी ना थोड़ा स गैस निकल लिए उससे आख को ज़्यादा फरक पढ़नी रहा भाई ने ने यहां बहुत ज़्यादा ख़दरनाक है तो भी ना जल्दी से आपर मैं आगे चलता हूं और यार मुझे इधर कोई भी टैर्रिस क्योंनी नजर आ रहा भाई सारे के सारे टैर्रिस जलकर मर गई पर कहां चले गए कुछ नी मालूम अभी ना थोड़ा सा मैं और आगे चलता हूं और इधर देखो यार कुछ टैर्रिस जलके मर चुके और ये लेटे होए थे ये सारे के सारे ना आग जलने के विजा से उसके नीचे शुपने हैं लकडी के ताकि इनको कुछ ना और यहां रहा ब्लास्ट उने वाला मेरे साप से उसके निकले दो नुकल होगा अगले साल भागा ब्लास्टों है ऐए कितना खतरो ना के ब्लास्ट हुआ और यहां पर अंदर टैर्रिस तो चुपकर बैटे होए ते उसामनी तरफ में काफी सारी काउं है जो कि शैस से आज बिचारी मारी जा सकती हैं बटर मैं पूरी कोशिश करूँआ कि इनको बचा के रखूँ तो भी न यहाँ पर एक टैरी स्टोर है भाई साब यहाँ पर यह लोग मिरको ढूड़ने में लगे हुए हैं और आगे तरफ में एक बंदा हो रहे हैं जो मिरको अभी अपनी अपनी अजोल ट् आगे भाई यह बहुत जादा खतरनाक है सारे के सारे बंदू के पास लेवल टू का वेस्ट था भाई मैंने वेस्ट पैन भी नहीं रखा है और जो मेरी एच्प एनस टाइंपर बहुत जादा कम चलिए है इसलिए मुझे नहीं काफ एदा समल के लड़ना पड़ेगा और आगे की तरफ में एक और टैंक था इसको भी मैंने फोड़ दिया ताकि यहां पर जितने भी टैरिस्ट है ना वो ओटमेटिकली मारे जाए और यहां पर ना भी मुझे रस्ता बिल्कुल भी नहीं समझा रहा है मुझे कहां से आगे जाना चाहिए और यहां पर तो इदर मै है यहां पर आग बुझाने आ रहे हैं काम करता हूं जाल फो है को कुछ भी नहीं समझ आ रहा है याँ पर इतनी जाधा आग है और मेरे साफ़ से यह वही वाला रास्ता है जहां पर फ्रैंक्ली और लैस्टर है तो अबुना एक्दम अराम औराम से मैं आगे चलता हूं मेर पर देख पारे हो अभी ना फिलाल यहां पर लेस्टर को मैंने अपनी बैक पर रख लिया है और ट्रैवर ने फ्रैंकलीन को रख लिया है और गाइस जल्दी से हमें इन दोनों को लेकर यहां से निकलना पड़ेगा बाक यार पूरे के पूरे एरिया में बहुत ही बुरी तर कि आग इनके तक नहीं पहुची तो चलो गाइसर अभी ना बिना किसी देरी के भागते भागते इस वाली मैं सीक्रेट बेस से बाहर निकल जाता हूं क्योंकि अभी ना कुछ पता नहीं अंदर काफी सारे बोंब कभी भी ब्लास्ट हो सकते हैं तो अभी ना सई टाइम पर चलो गाइसर अभी निकलना पड़ा है तो अभी इनसे पंगा लेना सही नहीं रएगा अभी फटा-वाटन अपनी बाइक पे बैटते हैं जलदी सादा ट्रैवरं को लिकर जल्डी से बैटकर हमें यां से निकलना पड़ेगा तो चलो गाईसर अभी ना फिलाल हम चारों लोग यहांपर एक ही बाइक पर बैठ चीके क्योंकि गाईसर अभी ना अपने पास कोई भी ऑप्शन नी है अभी मेरे दिमाग में चार चार बंदे भी तो बैठा रहा है तो बाइक सोगी स्पीड में कहां से जाएगी खेड चोड़ों जो भी है और यहां पर फिलाल टैर्रिस से मैंने ओल्मुस्ट थोड़ा बहुत पीछा चुड़ा लिया है और गाईसर अभी ना फटावट से बिन भी ने ढूंड भी नहीं पाएंगे इसलिए मैं इस अभी बेमतलब का पंगा लेना ने चाहता में यहां पर मैं लैस्ट्रो फ्रैंकलिन को चुड़ाने आया था हमें नहीं चाहिए बो वाले वैपन्स तो अभी नहीं पर भाई मेरे को नहीं मालुम कि टैरिस अभी भी वा लाइक कर देना मैं इस वीडियो पर एम करता हूं उल्ली 6,50,000 लाइक के लिए तो सबी लोग जल्दी से आकर लाइक का बटन दबागे गोल कंप्लीट कर दो और जो भी चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना मुझे इंस्टाग्राम पर फोलो कर लो मेरे से ब लाइक कर दो भी चैनल कर दो हुआ है उल्ली तो सब्सक्राइब कर दोड़ा है बग्सक्राइब कर दो भी चैनल कि अल्हां लीडियो पाइक कर दो भी कर दो फो बाप